हमारे अंदर एक ऐसी क्वालिटी होनी चाहिए कुछ ऐसा देखने की हमारे आसपास में जो और लोग नहीं देख सकते हैं मतलब जहां पर भी आप अपने घर में हो बैठे हो अराम से बैठ करके बिना कुछ करे देख करके हसना चाहो तो कुछ हसने लाइक चीजे हैं हमारे आसपास में कुछ ऐसी सिचुएशन हैं कुछ ऐसे लोग हैं जिनको देख करके अगर हम अपने नजरिया को हलका सा बदल दे तो उसी टाइम पर हमको मजा आने लग जाएगा पूरी दुनिया मुझ लटका के बैठी है लेकिन हम चिल्डा उठे हैं अराम से बैठे हैं तो उसकी हम लाइटर साइड भी देख सकते हैं तो यह आज हम प्राक्टिकली करेंगे कैसे करेंगे कि आप में से कोई भी कुछ भी ऐसा बताएंगे यहां पर हम सब को जिससे हम स बोला कोई भी situation अपनी मा के बारे में कुछ ऐसा बोला तो वो उनकी मा नहीं है वो अम सब की मा है मा मा होती है ठीक है ना दोस्त दोस्त होते हैं दोस्त आपके कमीने नहीं सब कमीने होते हैं तो अगर आप मेंसे किसी के भी पास में कुछ है बोलने के लिए तो अपना हाथ रुपीज उसका रेंट था तो मतलब वहां से छोड़ के चला गया अभी सर मतलब सिर्फ टू थाउजन रुपीज दिये थे अभी मतलब थ्री थाउजन रुपीज बाकी थे अब सर मैंने अपने उसमें सीलिंग फैन लगा रखे दो मतलब रूम के अंदर उसके बाद फिर के ना मैंने मैंने का कि अउंटी मेरे को छोड़ना है तो वो बाकी तीन अजार लगो लेकिन मैंने का कि अब मैं क्यों दूँ मैंने तो अपने दो जार मदलब पांसो और ले लो ठाई जार उसके अधाई आपको रोकना चाहए था तो उनने बोला कि अधिये तुम्हारी गलती जाकर आप मैंने का मैं क्या करूं तो सैर वो मेरे सीलिंग फैन रख लिए नहीं दे रही है सर तब मतलब मेरे सीलिंग फैन उंकर बढ़ी और सर मेरे को बढ़ी गुस्ता इंगे कि फोड़ो ययार क्या करना मतलब तब क्या सूचरे हैं अपना बदला कैसे लोगे आपके आगे आपका को आपके अंकहों में नगरा आ रहा है सर मला मैंने ले लिया ले लिया ले ले लिया सिर्श क्या CHU सर फिर मैंने कया कि कि अब घर पर बचा नहीं कर दा कि मतलब वह वह बुलेंगे चोड़ दो चोड़ दो मैंने सर मैं पुलिस टेशन गया वहाँ पर एक अंकल टाइब के थे तो उनको मैंने अपनी सारी मतलब स्टोरी बताई कि मतलब ऐसे है सुली उन्होंने इतना पेशनस था हूं गया सर वो करते ही किया है खाली बैट वो मतलब सलाखों के पीछे थे या इदर थे इस साइड ते पुल पंखों पर कभजा किया हुआ था अपने पंखों के साथ उन्होंने कुछ ऐसा वैसा तो नहीं किया सर्व टंगे हुए थे उनकी इतनी हाइट नहीं थे हाँ फिर फिर वह अब मेरी बुराईयां बताने लगी उनको की इसने ऐसा किया ये देको साफ साफाई नहीं करता है जो आपने करना है इनसे करो जो करना है इनसे करो आँटी में बीच में कुछ नहीं करूगा आपको जो करना है इनके साथ में करो मैं भार रहूंगा मैं एकदम साइड में खड़ा था और वो आप साइड में थे और वो फिर उन्होंने क्या किया एक मिनेट या ठीक है चल रहा है थोड़ा सी उद्धा चल रहा है आप मज़ा रहा है हाँ ठीक है फेस है वो मतलब 10-15 निट उनको लगे वो आपस में पिसन जाया हुँँँँँ अब भार थे आप वहीं बैठे थे पर मां अकेला नहीं चोड़ सकता था फिर उसके बाद क्या हुआ दस्प्तर बाद उसके बाद फिर सर अब उन्होंने मतलब जैसे बादबूत करी होगी तो वो मतलब पंखे वापस करने के लिए रेडी हो गई मैं खुश हो गई कि आपने क्या काम किया पहले नराज हो गई बाद में 15 बाद खुश हो गई तो खुशी खुशी उन्होंने आप तो आपके पंखे लोटाए लेकिन सर अब वो टंगे हुए थे अब मतलब इलेक्टिक्शिन को बुलाने में टाइम लगता तब तक फिर वो कहीं उनका फिर से मूड ना बदल जाए वापस करने आला तो मैंने सोचा कि जल्दी अल्जी कुछ करो अब मूड में आँटी है वैसे मैं कुछ भी गलत नहीं कह रहा हूं मैं तो आप लोगा दिमाग गंदा है तो नॉर्मल बात कर रहा हूं सर उसके बाद फिर मतलब पडोस में एक मले वरक्शॉप टाइप का था तो मैं वहां से अपने टूस लेकर आगया हूं उससके बात हो रही है तेरा वापसाय टूस लेकर के यससे फिर सर मैने अपने आप जल्दी जल्दी पंक्ये निकाले और मदलब अपने जल्दी से पाक करा उन दोनोंने आपकी हिल्प नहीं करी नहीं सवू बात कर रहे थें नंग वह बात कर रहे ते किती देल लगी उनकी बात खतब होने लिए थर्टी मिनिट्स तब तक आप क्या कर रहे थे उसके बाद फिर सर मैं जब मदला वो बाइक पे थे मैं आपनी साइकल पे था तो वो आगे निगले कौन वो दोनो नहीं सेर मदला वो पुलिस वाले जो अंकल थे वो आगे चले गजा अंकी लगा रहा था जिसमें वो फैन थे तो वो करे कार तूंगी तुमको मैं हूआ है सद्धियूं जब तक वो उते तब तक तो उनका है तो सिर फिर मदलब मैं निकलने लेन लेका कार दूंगी तो मैंने करो कि मैं कौन साब यहाँ पे आ रहा दूबारा बापर मुझे भार आ जाने तो इस कहानी से इसके वाँ मुवी बन सकती है पंखे वाला लूब पंखे वाला लूब पंखे वाला लूब बढ़ी आई जी बहुत बढ़ी